हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तू मैं चैनल नील क्रियेशन आज हम ने एक नया पैटर्न लेक आए हैं जो के बिलकुल हिए उनीक है और बनाने में बहत आसान हैं सिरफ दो सिलाईया का है दो सिलाईया बीच में सीधी निकलेंगी यह मैंने फंदे डालके दो सिलाईया कूलती एक अगा लोगी ऐसे दागा आगे करके ऐसे एक के तीन फंदे बना लोगी एक उतार लोगी एक के ऐसे करके तीन फंदे बना लोगी फिर एक पंदा ऐसे उतार लोगी सीधा बनके आगे दागा करके दूसरी बर फिर ऐसे बना लोगी सीधा बनके बिना उतारे आगे दागा करके दूसरी बर फिर तीन फंदे बन जाएंगे फ्रेंज यह सिखर के सारी सिलाई कंप्लीट कर लूगी इस डिजाइन के लिए फ्रेंड्स हमें दो के मल्टिकल फंदे चाहिए होंगे ऐसे करके हम सारी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे हैं हुआ है हम हमारे डिजाइन के से कंड रहा है है इसके लिए हम यह तीन फंदो को पीछे के लिए साइड है हमारे डिजाइन की और इसके लिए हम दागा पीछे करके सीधा बुनेंगे कि ऐसे हैं एक पंदा उतार लेंगे कि इन तीन फंदों के बीच में ऐसे सिलाई डाल के तीन का एक बनाए लेंगे कि यह वाला ऐसे ही उतर जाएगा कि इन फंदों के बीच में ऐसे सिलाई डाल के एक पंदा बुन लेंगे कि एक पंदा ऐसे ही उतार लेंगे ऐसे करके यह हम सारी सिलाई बुन लेंगे कि इसमें थोड़े से फंदे डीले हाथ से ही रखेंगे हम कि इसमें बहुत ही असान है विगनर्स इसे असान से ट्राइब कर सकते हैं कि इसमें बुन बुन कर सकते हैं कि इसमें बुन बुन दोड़ेंगे ही एक पंदाएम झाल झाल पैसे करके तीनों फंदों को पीछे से काल की एक फंदा बनानेंगे एक जिस लिप वाला ऐसे ही उतार लेंगे थोड़ी से टाइट हो जाते हैं इसमें फंदे इसलिए थोड़ी बीले हाथ से रखना यह हमारी डिजाइन की एक सिला ही निकल गई है अब हम सीधी साइड आगे हैं तो पहले यह सारे पंदे वाइट कलर से हम सीधे सीधे बुन लेंगे पीछे दागागर के इसे सिधा सिधा इसे बुनते हैं साथ से लाइट कर लेते हैं यह देखे प्रेंट्स सिधी से लाइट हमने कंप्लीट कर लिया अब उल्टी साइड आगे हैं उल्टी सिलाइवी ऐसे सारी उल्टी ही निकालेंगे आगे दागागर के हम तो डिजाइन तो इतना ही है यह चार सिलाइओं का दो सीधी हैं दो में डिजाइन हैं आपको एक दूबर और एक बार और दिखाऊंगी मैं बनाके हैं ने कंप्रीट कर लिए वली यह देखे प्रेंट्स हमने यह वली सिलाइवी कंप्लीट कर लिया अब हम आपनी डिजाइन की नक्स्ट सिलाइवी पर आगे हैं जो फंदा हमने पहले बुना था उसे हम बिना बुने उतारेंगे और जो बिना बुना उतारा था उसे हम बुन देंगे पहली फंदे को हमने स्लिप किया था उसे ब तार देंगे, पांच में को बूलनेंगे ऐसे, ये सारी सिलाई हमें ऐसे ही कुंप्रीट करनेंगे, यहां तो थोड़ा से डीली हाथ से धागा रखोगे तो अतनी ही आसानी होगी बनाने में, ये दिखिये, तूरी सिलाई ऐसे ही निकाल लेंगे, अमरी नेक्स्ट से लाई आगी है, नेक्स्ट से लाई वैसे ही पीछे दागा करके, उल्टी तरफ से हम पीछे दागा करके बुनेंगे, यह सिदर करके बस, सीधा-सीधा बुन देंगे तीन तंटों को एक बार में, स्लिप स्टिच को स्लिप ही उदार देंगे, यह बहुत है ब्यूटिफुल सा डिजाइन बनके हमारे सामने आएगा, आप इसे जरूर ट्राइ करके देखेगा, ओर시 किरें ते सामाने, छी वबहुत है, यह सकता है अप बनके हमारे सामने वीत दांएगा, यह स्टुंच सामानी सफप्सक्त्त, को दॉर दीन दंगे पाल र parlar कही, र सामने करा हमारे, पनल में आठों एक नदàiखें, अब हम वाइट से दो से लाइए सीधी और उटी निकाल लेंगे यह दोनों सीधी से लाइए एक सीधी और एक उट्डी यह दुखिए यह दिजाइन कितना प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करेंगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब स्टूर करेंगे